साथियों, बात करते हैं हाथरस केस की। एक दुखदाई घटना, एक दुखदाई विषय, एक पीड़ादायक दर्दनाक हादसा। वो एक सोची समझी प्री प्लानिंग से किया गया, क्योंकि लड़की वाल्मीकि जाति से थी, लड़की अनुसूचित जाति से थी। आरएसएस का एक बड़ा उसूल रहा है, अनुसूचित जाति की लड़कियों को, महिलाओं को पकड़िए, उनका रेप कीजिए और उनकी हत्या कर दीजिए। यह आरएसएस का उसूल है। आरएसएस के नक्शे कदम पर चलकर ही हाथरस के उन गुंडों ने, उन आतंकवादियों ने, उन दरिंदों ने, उन हत्यारों ने बहन मनीषा वाल्मीकि की हत्या कर दी। बहुत बेरहमी से मारा था उसको, गैंगरेप करके मारा था उसको। वो जो घड़ी उस वक्त थी ना, बयान नहीं किया की जा सकती। जब बहन मनीषा वाल्मीकि जिंदा थी, जब 23 सितंबर को, 23 सितंबर को आपके भैया जी नवाब सतपाल तंवर और अपने सभी साथी वहां पहुंचे। 23 तारीख को, 23 को ही वहां के साथी इस बात के गवाह हैं हाथरस के कि हाथरस की पुलिस ने आपके भैया जी नवाब सतपाल तंवर को उठाने की कोशिश की, अरेस्ट करने की कोशिश की, वो नाकामयाब रहे, क्योंकि हमें अगले दिन 24 सितंबर का अपना एक प्रोटेस्ट सफल बनाना था। वो प्रोटेस्ट क्या था? 24 सितंबर की लाइव वीडियो आप पिछली उठा के देख लेना और पिछली सारी वीडियो उठा करके आप देख लेना। वो क्या था आखिर कि हमारी बहन मनीषा वाल्मीकि जो वहां पर अस्पताल में, अलीगढ़ के अस्पताल में एडमिट थी, उसको इलाज नहीं दिया जा रहा था प्रॉपर तरीके से। ये जानबूझ करके की गई हत्या है। ये हत्या की किसने है? ये बाबा ने की है। बाबा की सरकार, गुंडे की सरकार, योगी आदित्यनाथ की सरकार। योगी आदित्यनाथ ने ये हत्या की है, सरेआम की है, पूरा देश जानता है, करवाई है। अलीगढ़ के अस्पताल में जब वो बहन जिंदा थी, जिंदगी और मौत के बीच जूझ रही थी, तब 24 सितंबर को आपके भैया जी नवाब सतपाल तंवर और ये मेरा समाज, मेरा रॉयल समाज, मेरा मार्शल समाज, मेरा ग्रेट समाज, मेरे ग्रेट भीम सैनिक, मेरे ग्रेट मार्शल कौम के सैनिक, ये वहां संघर्ष कर रहे थे डीएम साहब के सामने। और डीएम साहब को चिल्ला चिल्ला का आवाज उठा रहा था, चिल्ला चिल्ला के मैं बोल रहा था, डीएम साहब बाहर आओ, अपने कार्यालय से बाहर आओ, जवाब दो, अपना दामाद बना करके बैठा लीजिए उन दरिंदों को डीएम साहब। डीएम साहब की बहुत बड़ी लापरवाही लापरवाही नहीं, जान पूछ करके की गई सोची समझी हत्या। हाथरस केस में गैंगरेप पीड़िता बहन मनीषा वाल्मीकि की सोची समझी हत्या, वहाँ उसको अस्पताल में उसको जो है ज़बरदस्ती मारा गया और जब वो मरणासन अवस्था में पहुँच गई, जब जाके उसको एम्स भी नहीं लेके गई दिल्ली, सफदरजंग दिल्ली लेकर के गए, जहाँ पर उसने दम तोड़ दिया। ये एक दो बहुत दुखदाई घटना थी, आज भी हमारे जहन में ज़िंदा है। आपका वो संघर्ष था उस वक्त साथियों, आपके संघर्ष की बदौलत आज न्याय नहीं मिला है। ये मत सोचना कि न्याय मिल गया हो, या मैं अपनी पीठ थपथपा लूँ, आप अपनी पीठ थपथपा लें, क्योंकि हमें पता है अपने समाज का अच्छे से पता है। जब कोई हमारे समाज को गाली देता है ना तो उसको फटाफट वायरल करते हैं। जब हमारे समाज को कोई गलत बोलता है, अपशब्द बोलता है, उसको वायरल करते हैं। अगर अरविंद केजरीवाल या कांग्रेस पार्टी का कोई भी व्यक्ति या अन्य किसी पार्टी का कोई भी व्यक्ति अगर दाड़ के जय भीम बोल दे ना, तो हमारा बहुजन समाज इतना भोला समाज है, बड़े बड़ा खुश होकर के ना तालियाँ बजाएगा, तालियाँ ठोकेगा और ये कहेगा बहुत अच्छा काम किया। उस दौरान राजनीति भी बड़ी ज़बरदस्त लोगों की चली थी। उस समय अलीगढ़ पुलिस ने और हाथरस पुलिस ने हमें जाने की वहाँ इजाज़त नहीं दी। हम लोग उसके बाद वहाँ से अपना दिल्ली आ गए थे। बाद में हमें जाने की इजाज़त नहीं दी गई। तमाम तरह की धमकियाँ आज भी योगी आदित्यनाथ की सरकार की तरफ़ से दी जा रही हैं और यूपी की पुलिस के द्वारा दी जा रही है। यूपी की पुलिस बराबर मुझे ट्रैक करने की कोशिश कर रही है, सोशल मीडिया के माध्यम से भी और टेलीफोनिक तरीके से भी, टेक्निकल तरीके से भी मुझे ट्रैक कर रही है उत्तर प्रदेश की पुलिस और योगी आदित्यनाथ खुद। ये आज CBI ने चार्जशीट में बताया है कि गैंगरेप हुआ है और हत्या हुई है, बता दिया। CBI भी इनके, सब कुछ इनका, लेकिन न्याय नहीं मिला है। मैं बार बार एक बात कहता हूँ, न्याय नहीं मिला है ना मैं अपनी पीठ थपथपा सकता और ना ही कोई अन्य आप भी अपनी पीठ ना थपथपाना इसमें, क्योंकि एक ये दर्द है। एक बहन गई है, एक बेटी गई है, वो समाज की बेटी हो गई है, वो वो देश की बेटी हो गई है, तो हमारी बहन है वो। CBI ने चार्जशीट दाखिल कर दी है। CBI ने बताया है कि हाथरस केस में गैंगरेप हुआ है और हत्या हुई है, लेकिन हमारी जीत नहीं होती है इतने वर्ष से। हमारी जीत तब होगी जब उन दरिंदों को फांसी के तख्ते पर चढ़ा दिया जाएगा, ये हमारी जीत होगी। और आने वाले समय में बहन बेटियों की सुरक्षा का एक बहुत बड़ा मुद्दा है। उत्तर प्रदेश में जंगल राज है, यूपी के अंदर बहन बेटियों की सुरक्षा ना के मुकाबले है, बिल्कुल नहीं है यूपी में बहन बेटियों की सुरक्षा। और पूरे देश भर में ये अत्याचार हो रहे हैं, राजस्थान भी इंक्लूड है इसमें, और तमाम राज्य जहां भी हमारे बहुजन समाज पर उत्पीड़न हो रहा है, अत्याचार हो रहे हैं, शोषण हो रहा है, महिलाओं के साथ गैंगरेप और रेप की वारदातें चुन चुन के अंजाम दी जा रही है। आरएसएस की मेंटलिटी है ये, ये आरएसएस की मेंटलिटी है कि इनको मारो और इनको दलितों को जो है आप आ, मार, मारने के साथ साथ इनके साथ अत्याचार करो, इनकी बहन बेटियों के साथ दुराचार करो। ये आरएसएस की मेंटलिटी रही है। ऐसे में सबसे बड़ी हमारी बहन बेटियों की सुरक्षा का जिम्मा भी हम भाइयों का ही नहीं, हमारी बहनों का भी है। हमारी बहनों को भी मैं एक ही संदेश ये देना चाहता हूं कि हमारी बहनें स्वावलंबी बने, हमारी बहनें मजबूत बने, हमारी बहनें चाहे जूडो में, चाहे कराटे में, चाहे बैडमिंटन में, स्पोर्ट्स में, किसी में भी वो सबसे आगे रहे, सबसे आगे। सबसे बड़ी है सेल्फ प्रोटेक्शन। सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए हमारी बहन बेटियों को अपने शारीरिक तौर पर अपने आप को मजबूत बनाना पड़ेगा। इसके लिए भीम सेना स्पेशल तौर पर अभियान भी चला रही है, तैयारी भी कर रही है, काम भी कर रही है, आपके भैया जी भी कर रहे हैं, लेकिन नो, इतने भर से काम नहीं चलेगा जब तक एक ज्वाला हमारे दिल में नहीं उठ सकती ना। इक्कीसवीं सदी की जो नीली महाक्रांति हम बोलते हैं, ये जो मूछों के ताव ये लगाते हैं, ये ये तभी मुमकिन है, तभी कामयाब है ये, जब हमारी बहन बेटियां अपनी सुरक्षा के लिए खुद हथियार उठाएंगी और खुद स्वावलंबी बनेंगी, सबसे आगे होंगी। जब देश की सेना में भी हमारी बहन बेटियां देश की रक्षा कर रही हैं, तो ये एक बहुत बड़ा इश्यू है मेरे साथियों। ये एक बहुत बड़ी बात है कि देश भर में हमने अपनी बहन बहनों को, अपनी बेटियों को जो है वो पढ़ाई के साथ साथ, शिक्षा के रास्ते पर ले जाने के साथ साथ आत्मरक्षा के रास्ते पर भी ले जाना पड़ेगा। सिर्फ घूंघट से काम नहीं चलेगा। अगर घूंघट में अगर हम महिलाओं को कैद करके रख देंगे तो वो वहीं तक दबी रह जाएंगे। बाबा साहब अंबेडकर जी ने महिलाओं को संविधान में विशेष अधिकार दिए हैं और इन विशेष अधिकारों का इस्तेमाल तभी किया जा सकता है, तभी मुमकिन है जब हम अपनी बहन बेटियों को समाज के लिए तैयार करें, इस देश के लिए तैयार करें। CBI की चार्जशीट, गैंगरेप और हत्या प्रमाणित होती है, लेकिन जब तक उन दरिंदों को फांसी नहीं हो जाती तब तक हम चुप नहीं बैठ सकते।